चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे आज के दिन के दूसरे वीडियो की तरफ। बात करेंगे बाजार के ऐसे पाँच शेयर्स के बारे में, इनमें अलग-अलग काफ़ी अच्छी पॉजिटिव खबरें भी आपको नजर आएंगी। और ये सारे के सारे स्टॉक, इनमें से देखिए सारे के सारे स्टॉक कहना गलत होगा, लेकिन मैक्सिमम शेयर्स अभी काफ़ी ऊपर के लेवल में चल रहे हैं। तो ऐसे स्टॉक में जब गिरावट आएगी ऑब्वियसली बात है कुछ लोग इसमें पैनिक में आकर अपना माल बेचेंगे, लेकिन ऐसे स्टॉक में गिरावट आने का एकदम सिंपल सा मतलब ये है कि आप लोगों को एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी ये स्टॉक इस गिरावट में दे रहे हैं, जिसका अच्छा खासा मोमेंटम आपको लॉन्ग टर्म में मिलेगा। तो ये बात आप सबसे पहले अपने दिमाग में फिट कर दो, कोई भी फॉल इन स्टॉक में आता है पैनिक में आकर सबसे पहले तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को माल बेचना नहीं है। और जिन लोगों के हाथ से अपॉर्चुनिटी छूट गई थी पहले बाइंग करने की, जब इन स्टॉक में अच्छे खासे गिरावट होना स्टार्ट हो जाएगी ऑब्वियस सी बात है उसका फायदा भी उठाना है। तो इन सारे कंपनी के बारे में जो भी खबरें मार्केट में एक्टिव है वो भी आज हम यहाँ पर चेक करने वाले हैं। तो पहले स्टॉक का नाम जैसे कि स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो जेन टेक्नोलॉजी लिमिटेड, अठारह सौ चालीस रुपये के आसपास की क्लोजिंग, डेढ़ परसेंट की गिरावट इस स्टॉक में आज के दिन आपको नजर आएगी। सबसे पहले कुछ टेक्निकल बात करो तो आप देख सकते हो स्टॉक क्लियरली काफ़ी ओवर पंप आपको नजर आ रहा है, मतलब ये वाला प्राइस तो एकदम clear cut exactly aggressive entry करने का प्राइस तो बिल्कुल भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। पहले भी स्टॉक में जब इस टाइप के मोमेंटम आए थे उसके बाद देखिए बहुत समय तक स्टॉक में काफ़ी अच्छा खासा पिटाई का या फिर लंबा साइडवेज पैटर्न का दौर हमको देखने को मिला था। यहाँ पर भी बीच में स्टॉक एक बार ऊपर की तरफ गया था, उसके बाद भी कुछ समय तक स्टॉक में गिरावट का मोमेंटम आया, लेकिन उसके बाद फिर से वन वे काफ़ी बड़ी तेजी स्टॉक में आते हुए आपको देखने को मिली है। एक बात ध्यान रखना, जब जब स्टॉक में काफ़ी बड़ा साइडवेज पैटर्न या बड़ी गिरावट आई है उसके बाद स्टॉक में बड़ी बड़ी तेजी भी हमको देखने को मिली है। तो ऑब्वियस सी बात है ये हर एक गिरावट में अच्छा खासा जब चांस मिलता है वो चांस में बाय करने वाला स्टॉक है, ये बात यहाँ पर आपको डेफिनेटली ध्यान में रखनी है। तो देखिए इस कंपनी के बारे में एक्चुअली मार्केट में बहुत सारी अलग-अलग टाइम पे पॉजिटिव खबरें आपको देखने को मिली होगी। एक महीने पहले भी मैंने कुछ खबर आपको बताई थी, हालांकि वो खबर ऑब्वियस सी बात है मार्केट के हिसाब से तो अभी पुरानी हो चुकी है, लेकिन आज के दिन आधे घंटे पहले एक घंटे पहले के आसपास भी इस कंपनी के आप देख सकते हो यहाँ पर जो चेयरमैन है इनके तरफ से भी एक बहुत ही बड़ी बात निकल कर आ रही थी कि अगले तीन साल के लिए कहीं ना कहीं जेन टेक्नोलॉजी एक्सपेक्ट करके जा रहा है कि ये कहीं ना कहीं पचास परसेंट का सी ए जी आर जो है वो सस्टेन यानी मेंटेन करने का काम करते हुए यहाँ पे नजर आ सकते हैं। और ओवरऑल कंपनी का आउटलुक भविष्य का काफ़ी बढ़िया अच्छा खासा आपको देखने को मिलेगा। और जो डिमांड यहाँ पर ये ओवरऑल एंट्री ड्रोन सिस्टम में जो यहाँ पर नजर आ रही है वो भी इनका जो एक महीने पहले न्यूज़ आया था उसके हिसाब से इन फ्यूचर भी यहाँ से जो ग्रोथ की प्रोबेबिलिटी एंड पॉसिबिलिटी है वो भी काफ़ी हाई है। तो ऐसे में ऐसे स्टॉक में कोई भी गिरावट आना कोई बुरी बात नहीं है, जब भी गिरेंगे डेफिनेटली आपको इसका फ़ायदा उठाने आना चाहिए। अब देखिए इस वाले कंपनी का लॉन्ग टर्म का प्रॉफिट एंड लॉस का स्टेटमेंट अगर आप देखोगे लगभग 170 180 करोड़ का प्रॉफिट इनका आज से 10 साल 10 साल पहले हुआ करता था और वही प्रॉफिट अभी बढ़ते बढ़ते अराउंड 700 करोड़ के आसपास जाकर पहुंच चुका है। तो अपने आप में लॉन्ग टर्म में ये वाली कंपनी क्लियर कट एक प्रॉफिट ग्रोइंग कंपनी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप देख सकते हो प्रमोटर के पास पचास परसेंट का स्टेक है, एफ एस के पास सोलह परसेंट, डी एस के पास लगभग उन्नीस परसेंट का और पब्लिक के पास सोलह परसेंट का स्टेक है। तो ओवरऑल नंबर्स भी इस कंपनी के जो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं सब कुछ काफ़ी बढ़िया काफ़ी पॉजिटिव है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं अभी दूसरे स्टॉक की तरफ। दूसरे स्टॉक का नाम है दोस्तों RailTel corporation of India limited. ये वाला स्टॉक भी पिछले कई सालों से लगातार हम देखते आ रहे हैं। अभी इसकी प्राइस पाँच सौ रुपये के आसपास की है। हल्की सी गिरावट आज के दिन आपको नजर आएगी। इसमें भी एक काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। देखिए ये वाला स्टॉक हम पिछले कई सालों से देखते आ रहे हैं। यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया राउंडिंग बॉटम स्टॉक ने बनाया था, उसका जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ इस वाले लेवल पे, कहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पे, उसके बाद से स्टॉक ने अब तक नॉन स्टॉप काफ़ी बड़ी रैली मार दी है। तो एक बात आपको समझनी पड़ेगी, स्टॉक में जो मोमेंटम बनना था एक अच्छा खासा मोमेंटम बन चुका है। और अभी शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम का एकदम एकदम ध्यान से आप स्टडी करोगे तो ये एक लो है, उसके बाद ये वाला यहाँ पर एक डबल बॉटम है, उसके बाद ये एक लो है। मतलब क्या, स्टॉक पिछले कुछ समय में अपना अप ट्रेंड काफ़ी बढ़िया तरीके से मेंटेन कर रहा है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ नीचे की तरफ 450 का लेवल काफ़ी क्रूशल है। अगर 450 का लेवल टूटा तो पैनिक सेलिंग स्टॉक में थोड़ी आ सकती है। फिर 430, 410 और ज़्यादा से ज़्यादा 370 या 390 तक स्टॉक चला जा सकता है, जिसमें डरने वाली कोई बात होनी नहीं चाहिए। लेकिन 450 का लेवल नहीं टूटा और उसके पहले अगर ऊपर की तरफ 510 का लेवल टूट गया तो स्टॉक फिर से ऊपर की तरफ 530, 570, 630 इन टारगेट के आसपास जाता हुआ नजर आ सकता है। तो लेकिन कंपनी के बारे में जो भी पॉजिटिव न्यूज़ है उनको एकदम डिटेल में बताऊंगा, उनका हेडलाइन बस आपको बता दूंगा। आप थोड़ा सा खुद अपने हिसाब से इनका आप प्लीज़ स्टडी कर देना या फिर न्यूज़ पढ़ लेना, क्योंकि डिटेल में जाऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगा। तो देखिए आज के दिन मार्केट जब लाइव था तब इस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में जो खबर आई थी, लगभग 71 करोड़ के आसपास का इनको एक ऑर्डर यहाँ पर मिल चुका है ईस्टर्न रेलवे की तरफ से। ऑब्वियसली बात है रेलवे से कनेक्टेड एक बहुत ही बढ़िया प्लेयर आपको नजर आएगा। तो एक अच्छा खासा ऑर्डर इनका मिल चुका है। आने वाले समय में जो भी इनको प्रोजेक्ट मिला है उसका कंप्लीशन करते हुए आपको देखने को मिलेंगे। In short long term perspective के हिसाब से ये जो ऑर्डर्स इनको मिलते रहते हैं वो ऑब्वियसली बात है एक पॉजिटिव न्यूज़ में आप इनको काउंट कर सकते हैं। और ये वाला स्टॉक भी जब गिरता है उसका फायदा लॉन्ग टर्म के लिए क्यों उठा रहा है, क्योंकि ऑर्डर मिल रहा है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में कंपनी प्रॉफिटेबल है। आप देख सकते हो 100 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट कंपनी का 2016 में होता था और वहां से देखते ही देखते कंपनी का प्रॉफिट अभी 250 करोड़ के आसपास ग्रो हो रहा है। मतलब क्या, ये भी ईयर ऑन ईयर में काफ़ी बढ़िया तरीके से लॉन्ग टर्म में ग्रोथ होने वाली कंपनी है। प्रमोटर के पास लगभग 73% का स्टेक है, एफएस के पास 2% का स्टेक है और पिछले दो साल में एफएस की होल्डिंग 0.50% से बढ़ते बढ़ते 2% के ऊपर जा चुकी है। इस बात को ध्यान में रखना। डीआईएस की होल्डिंग 3% की है, पब्लिक होल्डिंग अराउंड 22% के करीब देखने को मिल रही है। आगे बढ़ते दोस्तों तीसरे स्टॉक की तरफ, जेएसडब्ल्यू ग्रुप का जेएसडब्ल्यू एनर्जी लिमिटेड 730 के आसपास की क्लोजिंग, 2% की तेजी आज के दिन आपको नजर आएगी। इसमें भी एक अच्छी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी, वो भी आपको बताने वाला हूँ। लेकिन आप देख सकते हो पहला स्टॉक भी ऑल टाइम हाई पे था, दूसरा स्टॉक अभी जो हमने देखा रेलटेल वो हल्का सा गिरावट में आपको नजर आ रहा था, लेकिन ये वाला स्टॉक भी ऑल टाइम हाई के जोन में आपको नजर आ रहा है। अब इसका भी पैटर्न आप देखो, यहाँ पर ये टॉप पे था, उसके बाद स्टॉक में आई थी बहुत ही बड़ी गिरावट, फिर से स्टॉक में अच्छी तेजी आई, उसके बाद फिर से स्टॉक में आ गई बड़ी गिरावट, फिर से स्टॉक में बड़ी तेजी आ गई, उसमें फिर से आ गई बड़ी गिरावट और अभी फिर से स्टॉक में बड़ी तेजी चल रही है। तो मेंटली प्रिपेयर रहो, इस स्टॉक में ना अगले दो साल के आसपास, दो साल के दरमियान काफी अच्छे खासा फॉल आपको देखने को मिल सकता है। तो उस गिरावट में आपको डेफिनेटली मेंटली प्रिपेयर रहना है और उस डिप का जितना हो सकता है उतना फायदा उठाना है। अगर मैं अभी की कुछ बात करूँ लेवल्स की, तो आप देख सकते हो नीचे की तरफ ये वाला लेवल इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से स्टॉक ने सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ जाने का काम किया है। तो छह सौ रुपया, छः सौ तीस रुपये का लेवल अभी इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। उसके नीचे आया तो इस स्टॉक में एक पैनिक सेलिंग आएगी तो स्टॉक को फाइव थर्टी, माफ़ कीजिएगा, फाइव फिफ्टी, फाइव सेवेंटी के आसपास लेकर जा सकती है। लेकिन अगर नीचे की तरफ सिक्स थर्टी, सिक्स फिफ्टी का लेवल नहीं तोड़ा और उसके पहले ऊपर की तरफ सेवन फिफ्टी के ऊपर जाकर टिकने लग गया तो एक बहुत ही बढ़िया राउंडिंग बॉटम हो जाएगा और वहाँ से फिर स्टॉक में ब्रेकआउट आएगा और फिर स्टॉक ऊपर एट थर्टी, एट नाइन्टी के आसपास जाता हुआ नजर आना चाहिए। तो देखिए एनर्जी सेक्टर से कनेक्टेड कंपनी है और फ्यूचर की अगर बात करें ग्रोथ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलने ही वाली है। और ग्रोथ की जब बात होगी तो ऑब्वियसली बात है कंपनी को अलग अलग टाइम पे प्रोजेक्ट्स भी मिलते रहेंगे। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कंपनी के बारे में जो खबर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी कि जे एस डब्ल्यू एनर्जी को रिसीव हो चुका है L O A for two hundred megawatt wind solar hybrid power project का और ये इनको मिला है M S C D C L की तरफ से। तो ये बात आप ध्यान में रखना। अभी वही बात है दोस्तों, इस खबर को थोड़ा डिटेल में पढ़ाने जाऊँगा तो काफ़ी वीडियो लंबा हो जाएगा। तो आपको हेडलाइन तो दिख चुकी है, गूगल में अगर इसको आप सर्च करोगे ये सब कुछ आपको आसानी से देखने को मिल जाएगा। इन शॉर्ट खबर कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव है लॉन्ग टर्म के लिए। और देखिए इस कंपनी का अभी जो चार्ट का पैटर्न हमने देखा था वहाँ पर जो हमने देखा था कि कंपनी का जो स्टॉक है काफ़ी वॉलेटाइल है, मतलब ऊपर की तरफ जाता है काफ़ी तेज़ी से तो नीचे की तरफ गिरावट भी काफ़ी बड़ी वाली आती है और उसके बाद कुछ समय तक स्टॉक परफॉर्म नहीं कर पाता, फिर से अचानक से ऊपर की तरफ जाता है, फिर से बड़ी गिरावट दिखाता है। तो ऐसा पैटर्न स्टॉक में क्यों नजर आ रहा है? सबसे पहले बात तो देखिए लॉन्ग टर्म में कंपनी का लॉस नहीं है, ये काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन इसका प्रॉफिट देखो, प्रॉफिट ना सेम नहीं है। सेम का मतलब कंसिस्टेंट ऊपर की तरफ नहीं जा रहा है, कभी ऊपर कभी नीचे जा रहा है। उसके वजह से स्टॉक का पैटर्न भी आपको उसी तरीके का वॉलेटाइल देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो यहाँ पर 900 करोड़ से प्रॉफिट बढ़ते बढ़ते 1400 1500 तक गया भी, लेकिन उसके बाद 600 करोड़ और फिर 85 करोड़, मतलब क्या प्रॉफिट है लेकिन प्रॉफिट काफी कम हो चुका है। तो ऑब्वियस सी बात है स्टॉक में उसका इंपैक्ट प्रॉफिट बुकिंग में आएगा जो स्टॉक में पहले भी कई बार आ चुका है। तो यहाँ पर आपको बस इतना ध्यान में रखना है इस स्टॉक में क्या हो रहा है, प्रॉफिट बीच में काफी बढ़ रहा है, बीच में काफी कम हो रहा है, फिर से बढ़ रहा है, फिर से कम हो रहा है, फिर से बढ़ रहा है, ऐसा इसका पैटर्न नजर आ रहा है। तो इसी कारण स्टॉक में वॉलेटिलिटी काफी बड़ी वाली आपको लॉन्ग टर्म में देखने को मिलेगी। मतलब हो सकता है ये स्टॉक 3-4 गुना ऊपर की तरफ हो जाए और वहां से 50-60% की भी गिरावट आपको दिखा दे। तो यहाँ पर ये नंबर देख के ना आपको समझना चाहिए कि कितना मेंटली आपको स्टॉक के लिए लॉन्ग टर्म के लिए प्रिपेयर रहना पड़ेगा, क्योंकि इसमें वॉलेटिलिटी एकदम हाईएस्ट लेवल की आपको देखने को मिलेगी। प्रमोटर के पास 69% का स्टेक है, 70% के करीब का बोल सकते हो। एफएस के पास 15% का स्टेक है जो पिछले कुछ क्वार्टर से लगातार इंप्रूव हो रहा है। डीएस के पास 9% का स्टेक है, पब्लिक होल्डिंग लगभग 6% के करीब नजर आ रही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बचे हुए दो शेयर से उनको भी जल्दी से देख लेते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को भी लाइक कर देना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप फेसबुक के ऊपर शेयर भी कर देना। पहली बार चैनल के ऊपर आ चुके हो तो SCRIBE भी कर देना और इनमें से किसी भी स्टॉक के बारे में आपको अपना व्यू शेयर करना है तो कमेंट सेक्शन आप सबके लिए ओपन है, आप चाहिए तो कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक का नाम है दोस्तों काइनस टेक्नोलॉजी इंडिया लिमिटेड। इस स्टॉक को आई थिंक मैंने पिछले छः महीने में कम से कम पंद्रह बीस बार तो कवर किया ही होगा। इंडिविजुअल वीडियो तीन चार बनाकर रखे और बहुत सारे स्टॉक के साथ जैसे आज कवर कर रहा हूँ। वैसे तो आई थिंक हर महीने में दो बार या तीन बार मेरे सामने से स्टॉक जा ही चुका है। अभी देखिए इसकी प्राइस फाइव थाउजेंड के आसपास है, हल्की सी गिरावट है। पिछले कुछ समय से स्टॉक में बहुत ही बढ़िया रैली कंटिन्यू चल रही है। मतलब देखिए दो के आसपास का स्टॉक छः महीने के अंदर बढ़ बढ़ के सत्तर परसेंट तक ऊपर आ चुका है। तो बहुत बड़ी तेज़ी इसमें होते हुए आपको नजर आ रही है। और इसका लॉन्ग टर्म का पैटर्न भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हमने इस स्टॉक को पकड़ा था कि एकदम क्लियर मेंशन किया था कि जब ब्रेकआउट होगा तब स्टॉक भागेगा। क्यों? क्योंकि राउंडिंग बॉटम बना है, अगर फेल हो गया तो गिरावट आएगी, आने दो। अच्छे स्टॉक में गिरावट आती है तो उसको वेलकम करना चाहिए, लेकिन ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो गया तो स्टॉक में तेज़ी काफ़ी बढ़िया आ सकती है और वो तेज़ी स्टॉक में आती हुई हमको नजर भी आ रही है। अब इसका छः महीने का पैटर्न देखोगे तो यहाँ पर जो हमारा सबसे पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता है वो 4600 से लेके 4200 के बीच में बन रहा है। मतलब अगर स्टॉक में कोई भी बड़ी गिरावट आती है 4600 के नीचे आ जाता है, लेकिन 4200 के ऊपर रहता है तो वो जोन होगा, वो बाइंग का जोन होगा। और 4250 के नीचे अगर आने लगा तो तब बात करेंगे जब आएगा, लेकिन अभी के लिए 4200 से लेके 4600 इस स्टॉक का सबसे पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का जोन नजर आ रहा है। तो देखिए इस कंपनी के बारे में बहुत सारी पॉजिटिव खबरें, अलग-अलग ऑर्डर्स की बात करें, अलग-अलग इनके जो इनॉग्रेशंस की बात करें पिछले कुछ महीनों से, इनका एक्सपेंशन की बात करें, बिजनेस का, सब कुछ मैंने आपको कंटिन्यूली बता के रखा है। अगर मैं एक दिन पहले की खबर सबसे पहले यहाँ पर आपको बता तो आप देख सकते हो काइनेस ने इनॉग्रेशन किया था इनका जो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विस का जो फैसिलिटी है हैदराबाद में उसका, तो एक बहुत पॉजिटिव बात है। मतलब क्या अभी देखिए वहाँ पर भी काम बढ़ेगा, वहाँ से भी सेल्स होगा और वहाँ से भी इनका जो प्रॉफिट जनरेट होगा उसका इंपैक्ट स्टॉक में भविष्य में काफ़ी बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम लाने का काम करेगा। इतना ही नहीं, काइनेस का जो स्मार्ट मीटर है वो भी कहीं ना कहीं यहाँ से फ्यूचर के लिए बहुत ही बड़ी ग्रोथ पोटेंशियल का एक ज़बरदस्त ऑप्शन ओपन करता आपको नजर आएगा। और स्मार्ट मीटर के ऊपर मैंने पहले भी आपको वीडियो बनाकर दिया था कि फ्यूचर में इसका जो ओवरऑल इंपैक्ट है वो भी काफ़ी पॉजिटिव वे में आपको देखने को मिलेगा। तो जो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज वाली कंपनी है वो ऑब्वियसली बात है इस इंडस्ट्री में एक्टिव आपको देखने को मिलेगी, जिसमें काइनेस का भी नाम आपको नजर आ रहा है। जहाँ तक बात करें ओवरऑल कंपनी के प्रॉफिट के नंबर के बारे में, पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, ये वाली सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग नहीं, ज़बरदस्त बम्पर प्रॉफिट ग्रोइंग कंपनी है डिक्सन टेक्नोलॉजी की तरह। ये भी स्टॉक यहाँ से काफ़ी तेज़ी से ऊपर चला गया ना अगले पाँच साल में, मुझे बिल्कुल भी हैरानी होगी नहीं। ये कंपनी का ऑर्डर बुक धीरे धीरे काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो रहा है। आप देख सकते हो सिर्फ नौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट करती रही कंपनी दो हज़ार बीस में, और वही कंपनी अभी one eighty three two hundred crore के आसपास का प्रॉफिट पोस्ट करना स्टार्ट कर चुकी है। तो ग्रोथ काफ़ी ज़बरदस्त है। प्रमोटर के पास फिफ्टी एट परसेंट का स्टेक है, एफ एस के पास चौदह परसेंट का स्टेक है जो दो साल पहले आठ नौ परसेंट के आसपास था। डीएस की बात करें अठारह परसेंट का स्टेक है, इनका भी स्टेक देखो ग्यारह परसेंट से दो साल पहले का अभी अठारह परसेंट के करीब जा चुका है। पब्लिक होल्डिंग अराउंड टेन परसेंट के करीब है। आगे बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट एंड आखिरी स्टॉक की तरफ। नाम है इसका ऑटो का एक बहुत ही पुराना और एक बहुत ही बढ़िया player Maruti Suzuki India limited. 12,480 के आसपास की क्लोजिंग, दो परसेंट की तेजी आज के दिन आपको नजर आएगी। कोविड के टाइम पे चार हज़ार पाँच सौ रुपये पे स्टॉक को हमने पकड़ा था, तभी कहा था पैनिक में मत बेचो, ये धीरे धीरे आगे बढ़ने वाला स्टॉक है और पैसेंजर मार्केट व्हीकल का इंडिया का सबसे बड़ा प्लेयर है प्लेयर है। अभी देखिए फ्यूचर इलेक्ट्रिक व्हीकल का है जिसमें टाटा मोटर्स काफ़ी आगे निकल चुका है, लेकिन मारुति सुजुकी की एंट्री किस लेवल पर होगी और कितनी बड़ी होगी इसी के बारे में अभी इस पर्टिकुलर कंपनी का एक न्यूज़ जो आ चुका है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन फिर भी इसका अगर आप पाँच साल का पैटर्न देखोगे, वन वे काफ़ी ऊपर की तरफ आ चुका है। कोविड का डिप में जहाँ से हमने पकड़ा था वहाँ से काफ़ी बड़ी रैली इस स्टॉक में बनती हुई आपको देखने को मिल भी रही है। अब इसका एक साल का पैटर्न यहाँ पर अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो देखिए ये वाले लेवल का ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक में बहुत ही बढ़िया तेजी आ चुकी है। तो ऑब्वियस सी बात है ये तो अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसका बन चुका है। कितने का लेवल है ये भी देख लेते हैं, दस हज़ार आठ सौ का। कोई भी डेंजरस गिरावट दस हज़ार आठ सौ के आसपास स्टॉक को लेकर आएगी वो बाइंग का चांस होगा। उसके ऊपर बारह हज़ार के आसपास भी स्टॉक का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। ऊपर की तरफ तेरह हज़ार चार सौ एक रेजिस्टेंस है, तेरह हज़ार चार सौ के ऊपर जब निकलेगा पंद्रह हज़ार से लेकर अठारह हज़ार के टारगेट इसमें ओपन हो जाएंगे। तो देखिए इस कंपनी के बारे में बहुत सारी अलग अलग खबरें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। Maruti Suzuki to roll out six EV models, छह अलग अलग इलेक्ट्रिक व्हीकल से मॉडल 2031 तक यहाँ से रोल आउट किए जाएंगे, ऐसा इनके जो चेयरमैन है आरसी भार्गव जी, इनके तरफ से ये ऑर्डर, मतलब माफ कीजिएगा ये न्यूज़ आपको सुनने को मिली होगी। तो मैं हेडलाइन आपको बता रहा हूँ, आप इसको आराम से गूगल के ऊपर सर्च करके बहुत ज़्यादा यहाँ पर स्टडी कर सकते हो। इसके अलावा ये भी आपको पर्टिकुलर न्यूज़ देखने को मिलेगी कि मारुति सुजुकी की फेस कर रहा है अलग अलग टाइप के डिले, मतलब थोड़ी सी यहाँ पर डिले हो रही है फाइनलाइजिंग करने के लिए जो नए प्लांट के जो साइट है, क्योंकि इसका जो आउटलाइन है सिक्स नए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स कार के लिए, जो अभी पहले न्यूज़ बताई उसी से कनेक्टेड खबर आपको देखने को मिलेगी। और इतना ही नहीं, यहाँ पर आप पढ़ सकते हो जो यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो प्रोडक्शन का स्टेज है वो भी कहीं ना कहीं आने वाले कुछ महीनों में यहाँ पर ओपन हो जाएगा, मतलब शुरू इसके ऊपर काम हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ये खबर देखने को मिल रही है। तो आप समझ सकते हो कंपेयर टू टाटा मोटर्स ये कंपनी कहीं ना कहीं थोड़ा सा नहीं काफ़ी ज़्यादा पीछे छूट चुकी है। लेकिन मारुति सुजुकी माना जाता है मार्केट में थोड़ा एक अच्छा वैल्यू पे, एक ज़बरदस्त प्राइसिंग पे मार्केट में एंट्री करने के लिए। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं 2031 तक वेट करना पड़ सकता है, या उसके पहले भी कुछ ना कुछ सरप्राइजिंग अनाउंसमेंट आ सकते हैं। और जब तक मारुति सुजुकी का एक proper entrance electrical vehicle category में नहीं आएगा तब तक हम ये फेयरली बोल नहीं सकते कि टाटा मोटर्स का स्टॉक किस तरीके से परफॉर्म कर पाएगा या नहीं, क्योंकि कंपटीशन इन दोनों स्टॉक में पहले भी था, आज भी है और कहीं ना कहीं इन फ्यूचर भी रहने वाला है। और उसके बीच में कोई ना कोई नया कॉम्पिटिटर अगर कुछ और भी कर गया हो सकता है वो भी कहीं ना कहीं इस कंपनी के लिए एक तकलीफ भरा सौदा आपको देखने को मिले। लेकिन देखिए है तो एक ब्रांड वैल्यू वाली कंपनी और कंटिन्यूसली प्रॉफिट ग्रोइंग वाली कंपनी। मैनेजमेंट को पता है लॉन्ग टर्म में कंपनी को किस तरीके से आगे लेके जाना है, क्योंकि आप देख सकते हो 3000 करोड़ का प्रॉफिट तो इनका भाई साहब 2014 में ही था, आज से 10 साल पहले, और वहां से भी इनका प्रॉफिट रुका नहीं है, लगातार ग्रोथ होते होते साढ़े तेरह हज़ार करोड़ का प्रॉफिट इनका अभी बन रहा है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करूँ, पैटर्न हमेशा से मजबूती रहा है। प्रमोटर के पास लगभग 58% का स्टेक, एफ एस के पास 19% का स्टेक, डी एस के पास भी 19% का स्टेक और पब्लिक होल्डिंग अराउंड 3% के करीब आपको देखने को मिल रही है। तो देखिए यही थे वो सारे के सारे शेयर जिनके बारे में इस वीडियो के माध्यम से डिस्कशन करना था। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, दूसरा शेयर करें। पहली बार चैनल के ऊपर आ चुके हो तो सब्सक्राइब भी कर देना और कोई भी स्टॉक में निवेश करने से पहले खुद की स्टडी रिसर्च जरूर करें, Financial Advisor की सलाह जरूर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।